Hi students, <clears throat> today as a part of revision we will be dealing with silicates. Silicates की इससे बढ़िया ट्रिक आपको मिल ही नहीं सकती। इससे बस तुम्हें ये फॉर्मूला देखो, S I O four minus X by two, O के साथ four minus X by two है और चार्ज है माइनस फोर प्लस एक्स, ठीक। अब इसमें एक्स क्या है? एक्स है number of shared oxygen atoms. As we all know silicates है क्या? सिलिकेट्स वो टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर्स है जिसमें सिलिकॉन अपना एस पी थ्री होता है और वो चार ऑक्साइड ओ माइनस से बॉन्डेड होता है, ओ माइनस से बॉन्डेड होता है। और तो इसको हम रिप्रेजेंट ऐसे करते हैं। देखो बच्चों, ये, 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 ये तीन ट्रायंगल में आ गए ओ माइनस, ठीक। और ये जो बिलो वाला है, बिलो वाला ऑक्सीजन जो बिलो द प्लेन है वो हमें नीचे प्रोजेक्ट होगा, तो वो ये बना दिया ओ माइनस बीच में। और ये जो सिलिकॉन जो बीच में आ गया टेट्राहेड्रल के, वो डॉट होता है बच्चों, डॉट। तो ये डॉट मतलब सिलिकॉन है, और जहां भी ओ माइनस है उसका मतलब ऑक्सीजन है विद नेगेटिव चार्ज। चलो एक एक करके पुट करते जाओ, एक से एक सेकंड में फॉर्मूला आएगा। ऑर्थोसिलिकेट, यहाँ डिस्क्रीट यूनिट है, कोई शेयरिंग नहीं होती ऑक्सीजन एटम्स की, तो नंबर ऑफ शेयर्ड ऑक्सीजन यहाँ जीरो रख दो बच्चों, यहाँ फोर माइनस जीरो तो फोर आया, और यहाँ पे चार्ज पे एक्स को जीरो रखो बच्चों, माइनस फोर आया। तो ऑर्थोसिलिकेट्स के लिए या बस इतना याद रखना है तुम्हें, एक तो ये फॉर्मूला और एक ये कि कितने एटम शेयर्ड होते हैं। ऑर्थो में जीरो एटम शेयर्ड हैं, तो फॉर्मूला आपका इस ट्रिक से आएगा। अब आपको ये जनरल फॉर्मूले बार बार याद करने की जरूरत नहीं है। पायरोसिलिकेट्स बच्चों, एक्स को वन रखो, एक एटम, एक ऑक्सीजन एटम से शेयरिंग हो रही है, ये देखो इस ऑक्सीजन एटम से शेयरिंग हो रही है, इस ऑक्सीजन एटम से शेयरिंग हो रही है, तो अगर ये ऑक्सीजन एटम शेयर्ड है तो इस पे ऑलरेडी दो बॉन्ड है, तो इसका नेगेटिव नहीं आता बच्चों, बाकी सब पे नेगेटिव है। ये ऑक्सीजन एटम शेयर्ड है। अब इसमें ज़रा तुम, तुम्हारा, हमारा तो यही काम है कि एक सेकंड में हमारा उस फॉर्मूले से फॉर्मूला आता जाए, जनरल फॉर्मूला, क्योंकि जनरल फॉर्मूला पूछता है वो। एक्स को वन रखो बच्चों उस फॉर्मूले में, four minus X by two, X को वन रखा, one by two minus four plus X, S I O three point five minus three. अब इस पूरे फॉर्मूले को डबल कर दो, S I two O seven six minus, charge के साथ डबल करना बच्चों, S I two O seven six minus आपका जनरल फॉर्मूला आ गया। तो S I O Four minus x by two minus four plus x, बस इतना तुम्हें याद रखना है। साइक्लिक सिलिकेट ऑर्थो में एक्स जीरो, पायरो में एक्स वन, साइक्लिक सिलिकेट में एक्स टू रखो बच्चों। Four minus x by two minus four plus x, तो आपका S I O three two minus आया, इसको जनरलाइज कर दो, एन टू एन माइनस कर दो, और अगर एन थ्री मेंबर्ड रिंग होगी तो आपका ये फॉर्मूला आ जाएगा, एंड अगर सिक्स मेंबर्ड रिंग होगी तो आपका ये फॉर्मूला आ जाएगा। तो साइक्लिक में बच्चों याद हो रखो टू ऑक्सीजन एटम शेयर्ड होते हैं। ये देखो पर सिलिकेट यूनिट आप देखो, ये ऑक्सीजन एटम शेयर्ड है, ये ऑक्सीजन एटम शेयर्ड है। इसको देख लो, ये और ये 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 शेयर्ड है। तो बच्चों तीन और छह मेंबर्ड साइक्लिक रिंग के सिलिकेट्स एग्जिस्ट करते हैं। आपको जनरल फॉर्मूला याद करने की मैंने बहुत बेहतरीन ट्रिक बता दी है। चेन सिलिकेट्स, चेन सिलिकेट्स दो प्रकार के होते हैं। एक तो सिंपल चेन, बताओ इसको मैं ऊपर वाला जो साइक्लिक था इसको मैं ये ना बनाता, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, जैसे ये वाला, ये वाला जो सिलिकेट है इसमें भी तो दो ऑक्सीजन शेयर्ड है, ठीक है। अब इस वाले सिलिकेट को देखो, अगर मैंने ये वाला ऑक्सीजन शेयर किया तो ये वाला नीचे शेयर किया, बजाय कि ये नीचे के मैं ऊपर कर देता, इसे मैं ऊपर कर देता तो भी तो इसके दो ऑक्सीजन शेयर्ड हो जाते। देखो तो ऊपर नीचे एक लाइन बनाओ, one two three four five six, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, सिंपल चेन सिलिकेट्स बनाते जाओ। इसमें भी एन टू होता है तो इसका भी फॉर्मूला वही आएगा, S I O four minus x by two minus four plus x में एक्स को टू रख दो बच्चों। क्लियर है? सिंपल चेन का भी सेम फॉर्मूला है जो साइक्लिक का है। Double chain silicates, double chain silicates में ऊपर और नीचे दो चेन्स बनी हैं और नीचे ये और ये एटम शेयर्ड होते चले गए। सिंपल चेन में ऊपर एक चेन थी, नीचे एक चेन नहीं थी। डबल चेन में ऊपर वाली चेन एक नीचे वाली चेन बनाओ और एक एक ऑक्सीजन एटम से जोड़ते चले जाओ। मेन बात है कि यहाँ x को 2.5 रख दो बच्चों, 2.5 ऑक्सीजन एटम शेयर्ड है पर सिलिकेट, तो जरा x को 2.5 रखो तो 4 minus two point five by two charge minus four plus two point five, तो बच्चों ये आपका आएगा S I O four minus two point five by two, eight minus two point five यानी S I O five point five by two with charge minus one point five. अब मैंने इसे फोर से मल्टीप्लाई कर दिया तो S I four O eleven minus six और फिर जनरलाइज कर दिया। सिंपल है बच्चों।
Next next we come to two D sheet silicates. Two D sheet silicates में क्या होता है कि इन डबल चेन सिलिकेट्स को यहाँ तो सिर्फ दो चेन में शेयरिंग हुई है, अब ऊपर भी शेयरिंग करते जाओ, इस वाले ऑक्सीजन एटम को भी शेयर करा दो, इस वाले ऑक्सीजन एटम को भी शेयर करा दो, तो number of oxygen atom shared यहाँ थ्री हो जाएँगे। उस जनरलाइज फॉर्मूले में रखो बच्चों, S I O four minus X by two, X को थ्री रखो और चार्ज को माइनस फोर प्लस एक्स यानी माइनस फोर प्लस थ्री रखो। S I O two point five with charge minus one double कर दो, S I two O five two minus general फॉर्मूले के लिए जनरलाइज कर दो। Two D sheet silicates, three D sheet silicates के लिए एक्स को फोर रख दो बच्चों। बताओ S I O four minus X by two minus four plus X में एक्स को अगर हम फोर रखते हैं तो यहाँ पे चार्ज खत्म हो जाएगा और four minus four by two यानी four minus two S I O two आ जाएगा बच्चों, ये आपका सिलिका हो जाएगा। तो सबसे महत्वपूर्ण एक फॉर्मूला ये है, इसमें बस अब तुम्हें जनरलाइज फॉर्मूले आते जाएँगे, इसमें एक्स को पुट करते जाओ। एक्स ऑर्थोसिलिकेट के लिए एक्स जीरो, पायरोसिलिकेट के लिए एक्स वन, साइक्लिक सिलिकेट के लिए X two, simple chain silicate के लिए भी X two, double chain silicate के लिए X two point five, two D sheet silicate के लिए X three, three D sheet silicates के लिए X four. Super duper trick है ये। इससे जनरल फॉर्मूला एक बच-, एक क्वेश्चन बच्चों आता है सिलिकेट्स पे, तो इससे अब तुम्हारा ये परफेक्टली याद हो जाएगा। Thank you.